तो हेलो दोस्तों इतने असान तरीके से हम लोग चिकन बनाएंगे आप लोग बस एक बार वीडियो को फुल बाच किये तो इसके लिए प्याज हम लोग अच्छे से कटिंग कर लेंगे तो आप लोग को मालूम है इसमें हम लोग मौस्टर्ड आयल तेल डालेंगे जिसे हम सर अंदर इसे 20 लाल मिच ले लिए और इसके बाद बारी कटा हुआ प्याज जो है उसको एड करके अच्छे से फ्राई कर लेना हम लोगों को तो इसको एड करने बाद अच्छे से फ्राई करेंगे उसके साथ हम लोग लेसुन और अध्रक का पेस्ट जो है इसमें देखिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो अच्छे से इसको मिक्स करते बीजाना है अब लोगको आज इस तरीके से अपनोपोगा देशी तर इस्टायल में और आसान तरीके से बनाएंगी हम लोग और यहां पर कुछ हम लोग ख़ड ही लिए हैं आप नहीं मैस के … तो इस तरीके से देखिए लासुन भी इसमें अट कर लिए हैं कुछ खड़ी ले सुन और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसके बाद इसमें स्वाद अनुसार नमक नमक तो हम बोलेंगे कि आप लोग स्वाद अनुसार नमक डालें क्योंकि इसका कोई अंताज्या न तो इसको रखने के बाद देखिए अमनों ढख दिये थे कुछ दिर बाद इसको जब उपिन किये हैं तो देखिए कितना अच्छे से प्याज गल गया है और प्याज का जो पानी है वह अच्छे से बहा निकल आ और अब इसमें हम लोग जो चिकन है उसको एड़ कर लेंगे चिकन को इसमें डाल देना है तो चलिए वीडियो लंबा ना हो इसलिए अमफटाफट चिकन को इसमें डाल देते हैं चिकन को देखिए ड़ने के बाद इसे अच्छे से मिला लेना है यानि उपर निचे अच्छे से प्लट लेना है ताकि अच्छे से चिकन जो है उस पे प जो शोड़ दी­ है जो शोड़ उसमें पाने रिलिज कर दिया है और उसके बाद उपर-समें हल्दी पाउडर अच्छे से हैड्ड करेंगे जिससे इसका कऱर जो है अच्छा लगता है और फ्लेवर भी अच्छा आता है तो इसको भी अच्छे से मिला लेंगे पूरा उपन निचे अच्छे से मिला लेना इस तरीके से जिस तरीके से हम लोग मिला रहे हैं और यह एक दम देशी तरीके से बनाया जा रहा है और धाब मसाला यानि मीट मसाला एड़ कर लेंगे तो अच्छे से देखे इसको भी मिला लेना है इसको मिलाने का थोड़ी देज़ के लिए बटक देना है कि वहल पांच मेठ के लिए डख देना है उसके बाद यही जो है हमारा सिर्क्रिट मसाला है जो की साबूत खाड़ा गरम मसाले को बारिक पीसा गया है तो यह बारिक पीस लिया गया है और इसको अच्छे से मिला लेना है और सक्त्य अनुसारी डाले कि जाद्या न डाले और इस तरीके से अब इसको चला दें अब आपका जो चिकन है वह 50-60% तक पग गया है भूनते भूनते ही 50-60% पग गया है आपक यह मसाला जुह है अच्छे से पख गया है अब चाहे तो इसको इस पर से वह उतार सकते हैं लेकिन हम लोग आज़ Möglichkeit पश्रान यह सब्रक्रक में बनाएंगे तो इसके लिए पाणी को ऊपर रख दे रहें कि पाणी गरम जल्दी बहुत तेरी उसका आच्छ है तो आप नर्मल आच से बिचला सकते हैं इसमें कोई दिकत नहीं है और इस तरीके से इसको अच्छे से उपर सिंचे मिला लेना है देखें कितना बड़ा बुलबला इसका हना स्टार्ट हो गया है तो अब सीधे मिलते हैं ढक्के नितार कल गया है कि आप एक बनाकर तो देखिए half-uely कर देखिए immer try कुच नहीं जाता है तो ट्राइक क लिजे और चैनल पर नए है तो चोनल को सलस्क्राइब ज़िपर कलने साथ में घंटी बटन को द sujet है इससे वीडियो टर्वेशन आपको मिलेगा